हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। BAMS AYUR GYAN के यूट्यूब चैनल के आज के इस वीडियो में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारे द्वारा दी गई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। साथ ही हमारे TELEGRAM channel से भी जुड़ें, जहां आप हमसे बीएमएस की नोट्स, बुक्स आदि पीडीएफ के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। आपको हमारे TELEGRAM channel, Facebook ID, Instagram ID की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। तो दोस्तों आज ही हमसे जुड़ें। BAMS AYUR GYAN for BAMS notes and study materials. Hello friends, BAMS AYUR GYAN के यूट्यूब चैनल के आज के इस वीडियो में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है चरक चिकित्सा स्थान का पांचवा अध्याय, गुल्म चिकित्सा अध्याय। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे गुल्म के स्थान के बारे में। तो आचार्य चरक ने गुल्म के पांच स्थान बताए हैं। पहला बस्ती, दूसरा नाभि, तीसरा हृदय, चौथा वाम पार्श्व, पांचवा दक्षिण पार्श्व। अब हम बात करेंगे गुल्म के भेद के बारे में। तो आचार्य चरक ने गुल्म पांच प्रकार के बताए हैं। पहला वातज गुल्म, दूसरा पित्तज गुल्म, तीसरा कफज गुल्म, चौथा सन्निपातज गुल्म, पांचवा जो कि सिर्फ स्त्रियों में ही पाया जाता है वह कहलाता है रक्तज गुल्म। अब हम बात करेंगे गुल्म के निदान एवं लक्षण के बारे में। तो आचार्य चरक ने पांच प्रकार के जो गुल्म बताए हैं उनके अनुसार निदान एवं लक्षण की बात करते हैं। तो वातज गुल्म की अगर बात करें तो इसमें वात प्रकोपक आहार विहार यानी कि रुच लघु आदि का सेवन, वेग संधारण आदि जो वात को प्रकोपित करने वाले आहार विहार होते हैं वह निदान बताए गए हैं। अगर बात करें लक्षण की तो इसमें वातज लक्षण, साथ ही साथ अगर बात करें हम पित्तज गुल्म की तो निदान में पित्त प्रकोपक आहार विहार यानी कि उष्ण तीक्ष्ण आदि का सेवन, धूप आताप का सेवन आदि जो पित्त को प्रकोपित करने वाले आहार विहार होते हैं वह बताए गए हैं। अगर लक्षण की बात करें तो इसमें दाह, उष्ण ज्वर आदि लक्षण प्राप्त होते हैं। अब हम बात करेंगे कफज गुल्म की, तो इसमें निदान कफ प्रकोपक आहार विहार यानी कि गुरु आदि, गुरु शीत आदि का सेवन, दिवा सपना आदि बताया गया है। अगर बात करें हम लक्षण की तो इसमें कफज लक्षण जो होते हैं, शीत ज्वर आदि जो लक्षण कफ के पाए जाते हैं वह लक्षण कफज गुल्म में भी पाए जाते हैं।
अब हम बात करेंगे सन्निपातज गुल्म के निदान एवं लक्षण की। तो इसमें निदान की बात करें तो त्रिदोष प्रकोपक आहार विहार यानी कि वात, पित्त, कफ तीनों दोष को प्रकोपित करने वाले जो आहार विहार होते हैं या फिर त्रिदोष मिश्रित आहार विहार होते हैं, वह निदान बताए गए हैं। एवं लक्षण की बात करें तो इसमें वात, पित्त, कफ तीनों दोषों के मिले हुए लक्षण पाए जाते हैं। अगर बात करें रक्तज गुल्म की तो इसमें निदान की बात करते हैं तो निदान में ऋतुकाल में अनशन, भय, रुच अन्नपान का सेवन, वेग संधारण या फिर योनि दोष या निदान रक्तज गुल्म में बताए गए हैं। अगर लक्षण की बात करें तो स्पंदन होना, शूल, पिंड आकार होना, सम गर्भलिंग यानी कि गर्भ के समान लक्षण प्राप्त होते हैं। अब हम बात करेंगे गुल्म की संप्राप्ति के बारे में। तो आचार्य चरक ने बताया है निदानों के सेवन से वात आदि दोष प्रकोपित हो जाते हैं, यानी कि गुल्म को आचार्य चरक ने वात प्रकोपित यानी कि वात प्रधान व्याधि बताया है, तो इसीलिए भी यहाँ पर वात आदि दोष का प्रकोप बताया जा रहा है। निदान के सेवन से वात आदि दोष प्रकोपित हो जाते हैं। प्रकोपित हुए दोषों का महास्रोतस में संचय होता है। महास्रोतस में रुकावट यानी कि ऑब्स्ट्रक्शन जिसे कहते हैं वह हो जाता है। इसके कारण उदर में वायु का परिपिंडित होना यानी कि उदर में वायु उपस्थित हो जाती है, परिपिंडित हो जाती है, जिससे गुल्म की उत्पत्ति होती है। अब हम बात करेंगे गुल्म की चिकित्सा के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वातज गुल्म की चिकित्सा के बारे में। तो वातज गुल्म में स्नेहन, स्वेदन, निरूह बस्ती एवं अनुवासन बस्ती बताया गया है। यदि हम बात करें पित्तज गुल्म की चिकित्सा के बारे में तो पित्तज गुल्म में मृदु विरेचन, रक्तमोक्षण, शस्त्रकर्म एवं क्षीर बस्ती का प्रयोग बताया गया है। यदि हम बात करें कफज गुल्म में चिकित्सा की तो वमन, विरेचन, क्षारकर्म, अग्निकर्म एवं लंघन बताया गया है। अब हम बात करेंगे रक्तज गुल्म की चिकित्सा के बारे में। तो आचार्य चरक ने बताया है कि रक्तज गुल्म की चिकित्सा दस माह के बाद करनी चाहिए और रक्तज गुल्म में स्नेहन, स्वेदन एवं विरेचन का उल्लेख किया है। अब हम बात करेंगे गुल्म में औषधि एवं योग की। तो हिंगवादी चूर्ण, दंती हरित की, एरंड तेल का उल्लेख आचार्य चरक ने किया है। इसके साथ हिंगु सुवर्चल आदि घृत, पिपली आदि घृत, दशमूला घृत, वासा घृत का भी उल्लेख आचार्य चरक ने गुल्म चिकित्सा अध्याय में बताया है।
Thank you so much for watching this video. अगर वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट्स करें, वीडियो पे लाइक करें वीडियो को। अगर आपने हमारे YouTube channel BMS Ayurgyan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारे द्वारा दी गई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके।